दिल्ली का कुख्यात चैन स्नैचर मुंबई से गिरफ्तार हो गया है। मालाड पुलिस ने सी सी टी वी के सहारे दोनों आरोपियों को धर दबोचा है। दरअसल मालाड पुलिस स्टेशन के हद में गत अठारह अक्टूबर को एक चैन स्नैचिंग की घटना हुई थी। आरोपी एक वृद्ध महिला के गले से सोने की चैन खींचकर बाइक से भाग निकले थे। शिकायत मिलते ही मालाड पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों के मार्गदर्शन में उपनिरीक्षक नागनाथ बनसोडे ने अपनी टीम के साथ मौके पर पहुंचकर जांच पड़ताल शुरू किया। पास के एक सी सी टी वी से मिले कुछ सबूतों के आधार पर पुलिस ने इस मामले के दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपियों से पूछताछ में पता चला है कि मुख्य आरोपी राजेश खच्चर दिल्ली से मुंबई खासकर नवरात्रि में चोरी करने आया था। उसने दिल्ली में अब तक चालीस चोरी की घटनाओं को अंजाम दे चुका है। मालाड पुलिस ने इन आरोपियों के पास से लूट के सत्ताईस ग्राम सोने की चैन और एक बाइक जब्त कर आगे की जांच कर रही है।
कि अठारह तारीख को मालाड में एक सीनियर सिटीज़न महिला की चेन खींच के दो बंदे बाइक के बाइक पे भाग गए थे। उसके सिलसिले में हमने केस रजिस्टर होने के बाद तुरंत वो एरिया का सी सी टी वी फुटेज निकला। हमको उसमें दो सस्पेक्ट निकले, दो जन दिखे हमको सस्पेक्ट। उसका हम सी सी टी वी फुटेज के मदद से हम फॉलो करके बिंबिसार नगर गोरेगांव ईस्ट तक पहुँचे और उधर उसे एक ब, उसी उधर गोरेगांव में वो दो बंदे एक आदमी को बात करते हुए देखे थे। उससे हम आगे वो आदमी को पकड़ा, उसके सामने उसके सामने वाले को जिसको मिलने आए थे उसको पकड़ा। ऐसा फॉलो करके वो दो बंदे को पकड़े। उसी से हम एक केस में जो चोरी हुई थी चेन, सत्ताईस ग्राम की चेन, पूरी चेन हमने रिकवर की है। और वो जो उसमें राजेश खच्चर करके एक दिल्ली का अक्यूज़ है, वो दिल्ली का रहने वाला है। वो इधर नवरात्रि में आके चेन दो चार ऐसा चेन खींच के वो निकल निकल जाने वाला था, लेकिन हमने पहला ही चेन खींचा था, उस टाइम हमने पकड़ा तो उसका मंसूबा सक्सेस नहीं होने दिया।
सर, क्या दिल्ली से विशेषकर चैन चोरी करने ही मुंबई आते थे?
अभी ये पहली बार आया था उसके वो, वो लेकिन पहले पहली चेन खींचा तो हमने उसके पकड़ा। उसके ऊपर दिल्ली में भी तीस से चालीस केस रजिस्टर है चेन स्नैचिंग का या गाड़ी चोरी का।
आ, उसके साथ एक और आरोपी को पकड़ा है, वो उसका क्या बैकग्राउंड है सर?
वो उसका रिलेटिव वाला ये है, वो भी इधर बॉम्बे में रहता है, वो भी उस, उसमें शामिल है। वो वो बाइक चलाता था, एक पीछे बैठ के वो चेन खींचता था।
सर, कितना माल रिकवर हुआ इनसे अब तक?
अभी सत्ताईस ग्राम का सोने का चेन है, नाइन्टी एट थाउजेंड का।
और क्या कुछ गा, गाड़ी पकड़ बाइक भी क्या?
उसका गा, गाड़ी जो गाड़ी पे आए वो गाड़ी भी सीज की है।
ओके।
अगर आपको हमारी न्यूज़ अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि आपको देश और दुनिया की सारी खबर मिलती रहे।